साथियों, KV techniques चैनल पर आपका स्वागत है। अगर आप मध्य प्रदेश से हैं या मध्य प्रदेश के कर्मचारी हैं तो आप चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए और पास वाली बेल पर प्रेस कर दीजिए, जिससे जब भी वीडियो अपलोड किया जाएगा सबसे पहले आपको प्राप्त होगा। तो साथियों, बिना समय गंवाए जानकारी को स्टार्ट करते हैं। अध्यापक संवर्ग से नवीन संवर्ग में आए सभी कर्मचारियों की विशेष और बड़ी खबर जो कि भोपाल से लगी। राज्य शिक्षा सेवा में नई नियुक्ति को लेकर अध्यापक अब मैदान में आ रहे हैं। इनका आरोप है कि नियुक्ति की जगह हमें संविलियन मिलना थी, लेकिन एक सुनियोजित षड्यंत्र के तहत हमारी पुरानी सेवाएँ समाप्त करते हुए नियुक्ति का झुंझुना पकड़ाया दिया गया। इसके पीछे सबसे बड़ा खेल उन अफसरशाही ने खेला है जो कई सालों तक लोक शिक्षण संचालनालय, राज्य शिक्षा केंद्र और मंत्रालय में चट्टान की तरह डटे हुए हैं। अब इस मामले में अध्यापकों का आपसी विरोधाभास भी सामने आ रहा है। इस मामले में वह अध्यापक सबसे ज़्यादा दुखी हैं जिनकी नियुक्ति 2003 के बाद हुई है। ऐसे करीब मध्य प्रदेश में सवा लाख अध्यापक हैं जिनका शिक्षा विभाग में संविलियन हो चुका था। इनका कहना है कि राज्य शिक्षा सेवा में की गई नई नियुक्ति के बजाय संविलियन की प्रक्रिया अपनाई जानी थी। आरोप है कि आपसी फूट की वजह से हम और अधिक अपना नुकसान करवा रहे हैं। सबसे अधिक संख्या बल वाले अध्यापकों में एकजुटता होती तो निश्चित तौर पर हम तो कहते वह सरकार को मानना पड़ता। यही कारण है कि सरकार में बैठे अधिकारियों ने इसका फायदा उठाया और जिसके कारण जहाँ वेतन विसंगतियों की मार सहनी पड़ रही है, वहीं दूसरी ओर अपना वास्तविक न्याय पाने के लिए न्यायालय की ओर भागना पड़ रहा है।
दोस्तों, जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। आपका लाइक करना और सब्सक्राइब करना ही हमारी मेहनत का फल है।
वर्ष 2018 से नियुक्ति देकर कर दी हमारी वरिष्ठता समाप्त। नई नियुक्तियों को लेकर विरोध में संघर्ष कर रहे प्रांतीय शिक्षक संघ के कार्यवाहक प्रांतीय अध्यक्ष राकेश पांडे का कहना है कि हम पहले अपने 20 साल से लेकर 10 वर्ष तक की वरिष्ठता राज्य शिक्षा सेवा में नवीन नियुक्त 2018 से हमारी वरिष्ठता समाप्त की गई। आज हमारी सेवा के दो वर्ष हुए तो हम पहले वरिष्ठता लें, जिसके कारण हमें ग्रेजुएटों का लाभ भी मिले या फिर विकलांगता पेंशन लेना जैसा राज्य शिक्षा सेवा में नवीन नियुक्त 2018 देने का बाद हुआ है। वैसे भी पेंशन की टूटी फूटी मिलेगी जितनी एनपीएस में मिलती है। पहले मुद्दा वरिष्ठता का होना चाहिए, फुल परिवार पेंशन की पात्रता भी मिलेगी, अन्यथा 2018 से नवीन नियुक्ति में 2028 तक किसी को पेंशन नहीं मिल रही है। इसके साथ ही बिना वरिष्ठता के 2023 तक किसी को भी ग्रेजुएटों का लाभ नहीं मिल रहा है। ऐसे में न्यू फिल्म को क्यों ना हमारी मांग राज्य शिक्षा सेवा में संविलियन की होना चाहिए। सभी अध्यापक साथी, सभी नवीन शिक्षक संवर्ग के साथी इस टॉपिक पर अपने विचार इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में रखें। 7thpaycommission का बड़ा डिसीजन, सरकारी कर्मचारियों के हित में सरकार ने लिए बड़े फैसले। आइए देख लेते हैं कौन कौन से फैसले हैं जो लाभकारी है। DA/महँगाई भत्ते जैसे महत्वपूर्ण मामले में सोशल मीडिया पर चल रही खबरों पर भी सरकार ने फाइनल जवाब दिया है। एक अन्य फैसले में सरकार ने दिव्यांग पेंशन भोगियों को सहायकों के लिए परिचारक भत्ता बढ़ा दिया है। देश के लाखों केंद्रीय कर्मचारियों के लिए अच्छी सूचना है, अच्छी खबर है। हाल ही में केंद्र सरकार ने कर्मचारियों के हित में कुछ बड़े फैसले किए हैं।
इनमें दीपावली मनाने के लिए दस हजार रुपये की राशि की सौगात, पारिवारिक पेंशन के नियमों में बदलाव सहित यात्रा भत्ता यानी एलटीआई की अवधि दो साल तक बढ़ाई जाने से अहम निर्णय शामिल है। कोरोना संकट के बीच दी गई इन नई व्यवस्थाओं से लाखों कर्मचारियों को सीधे तौर पर लाभ होगा। इन लाभकारी फैसलों को आगे वीडियो में देखेंगे। सरकार की ओर से किए गए प्रावधान के तहत केंद्रीय कर्मचारी अपने लीव ट्रेवल कंसेशन एलटीसी की रकम से त्यौहार सीजन के दौरान ऐसी वस्तु की खरीदारी कर सकेंगे जिन पर बारह फीसदी या उससे अधिक की वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी दर हो। टीवी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन जैसे कंज्यूमर गुड्स इस श्रेणी में शामिल है। उन्हें जीएसटी में पंजीकृत विक्रेता से इकतीस मार्च 2021 से पहले ये खरीदारी करनी होगी। इसके लिए भुगतान डिजिटल माध्यम से करना होगा। खरीदारी पूरी तरह से कर मुक्त होगी। साक्ष्य के रूप में जीएसटी की रसीद प्रस्तुत करनी होगी। पारिवारिक पेंशन के नियमों में हुए महत्वपूर्ण बदलाव। केंद्र सरकार ने पारिवारिक पेंशन के नियमों में महत्वपूर्ण बदलाव कर दिया है। अब तलाक की याचिका लंबित रहने के दौरान भी दिवंगत केंद्रीय कर्मचारियों की बेटी अब पारिवारिक पेंशन पाने की अधिकारी है। कार्मिक मंत्रालय की ओर से जारी बयान में कहा गया कि पारिवारिक पेंशन पाने के लिए तलाकशुदा बेटियों के लिए नियम में ढील दी गई है। वह बेटी तब भी पारिवारिक पेंशन पाने की अधिकारी होगी अगर उसका अंतिम रूप से तलाक नहीं हुआ हो, लेकिन उसने अपने कर्मचारी माता या पिता के जीवन काल में तलाक या याचिका दाखिल कर दी थी। पहले के नियम में तलाकशुदा बेटी को तभी पारिवारिक पेंशन पाने का अधिकार था जबकि उसने अपने कर्मचारी माता या पिता के जीवन काल में ही तलाक ले लिया हो। दिव्यांग बच्चों या भाई बहन की पारिवारिक पेंशन प्रदान करने के लिए भी आदेश जारी किया गया है। अब दिव्यांगता प्रमाण पत्र अगर पेंशन भोगी माता या पिता की मृत्यु के बाद प्रस्तुत किया जाता है तो वे पेंशन पाने के अधिकारी होंगे, बशर्ते दिव्यांग माता पिता के जीवन काल में हुई हो। दिव्यांग पेंशन भोगियों के सहायकों के लिए भत्ता बढ़ाया गया। दिव्यांग पेंशन भोगियों के सहायकों के लिए परिचारक भत्ता चार हजार पाँच सौ रुपये से बढ़ाकर छह हजार सात सौ रुपये कर दिया गया है। सेवानिवृत्ति के बाद अपने बच्चों के साथ विदेश में बस गए वरिष्ठ नागरिकों की सहूलियत के हिसाब से भारतीय दूतावास, वाणिज्य दूतावास और उच्चायोग के निर्देश दिए गए हैं कि वे उन्हें जीवित होने का प्रमाण पत्र उपलब्ध कराएँ और पारिवारिक पेंशन शुरू कराएँ। पेंशन वितरित करने वाले सभी बैंकों को भी निर्देश दिए गए आने में असमर्थ पेंशन भोगियों को घर पर ही जीवित होने का प्रमाण पत्र उपलब्ध कराया जाए। क्या है पेंशन और पेंशन भोगी कल्याण विभाग? पेंशन एवं पेंशन भोगी कल्याण विभाग केंद्रीय सिविल सेवा पेंशन नियम उन्नीस सौ बहत्तर के अंतर्गत शामिल केंद्र सरकार के कार्मिकों की पेंशन एवं सेवानिवृत्ति लाभों से संबंधित नीतियां तैयार करने के लिए नोडल विभाग ही। केंद्र सरकार के पेंशन भोगियों, कुटुंब पेंशन भोगियों के लिए पेंशन संबंधी नीति तैयार करने के अलावा यह विभाग पेंशन भोगियों के कल्याण को बढ़ावा देने के लिए भी तत्पर रहता है और पेंशन भोगियों की शिकायतों का निपटारा करने वाले मंच के रूप में कार्य करता है। केंद्र सरकार ने केंद्रीय कर्मचारियों को यात्रा छूट सुविधा एलटीसी को दो साल और यानी 25 सितंबर 2022 तक के लिए बढ़ा दिया है। इस योजना के तहत सरकार अपने कर्मचारियों को सपरिवार सैर सपाटे के लिए जम्मू कश्मीर, लद्दाख, अंडमान निकोबार और पूर्वोत्तर राज्यों में जाने की सुविधा देती है। कर्मचारी यह सुविधा अपने गृह नगर या पुरानी पोस्टिंग के स्थान के लिए नहीं ले सकेंगे और उन्हें योजना का लाभ चार साल में एक बार लेना होगा। जिन कर्मचारियों को हवाई यात्रा की सुविधा नहीं होगी वह भी इस योजना के तहत इकोनॉमिक क्लास में हवाई सफर कर सकेंगी।
सिंह ने गुरुवार को कहा कि योग्य कर्मचारियों को एलटीसी की सुविधा के तहत हवाई यात्रा के इकोनॉमी क्लास के टिकट बुक किए जाएंगे। यात्रा को सुविधाजनक बनाने के लिए एयर इंडिया के अलावा निजी एयरलाइनों से भी यात्रा की सुविधा मिलती है। कर्मचारियों के लिए यह है यात्रा भत्ते नियम। सेंट्रल सिविल सर्विसेज एलटीसी नियम उन्नीस सौ अट्ठानवे में दी गई छूट के मुताबिक केंद्र सरकार के कर्मचारी हवाई यात्रा के जरिए केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर, लद्दाख, पूर्वोत्तर राज्यों के अलावा केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार जाने का अवसर दिया जाता है। अब यह कर्मचारी छुट्टियां मनाने के लिए इस तीन स्थानों पर 25 सितंबर 2022 तक जा सकेंगे। आखिरी और बड़ी खबर, सरकार लेने जा रही है बड़ा फैसला। जिनके दो से अधिक बच्चे हैं उनके लिए खबर बहुत ही महत्वपूर्ण है। ऐसे ये खबर उत्तर प्रदेश से लगी है। उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ की सरकार कई सुधारों की ओर बढ़ रही है। इस कड़ी में सरकार कई कड़े फैसले ले रही है। खबर है कि योगी सरकार जल्दी परिवार नियोजन को लेकर बड़ा और कड़ा फैसला। सूबे के योगी आदित्यनाथ सरकार दो से ज्यादा बच्चे वाले व्यक्ति के लिए कड़े नियम बनाने जा रही है। ऐसे व्यक्तियों को सामाजिक कल्याण योजनाओं या पंचायत चुनाव में भाग लेने की अनुमति पर रोक लगा सकती है। राज्य सरकार एक नई जनसंख्या नीति बना रही है जिसमें ये प्रावधान किए जा सकते हैं। उत्तर प्रदेश सरकार की ओर से हो रही प्रस्तावित जनसंख्या नीति से ऐसे संकेत मिल रहे हैं कि सरकारी योजनाओं का लाभ देने में उन्हीं दंपतियों की प्राथमिकता दी जाएगी जिनके दो या उससे कम बच्चे होंगे। दो से ज़्यादा बच्चे होने पर पंचायत और स्थानीय निकाय चुनाव लड़ने से रोक लगाई जा सकती है। वहीं सरकारी नौकरी से भी हाथ धोना पड़ सकता है। हाल में समाप्त हुए उत्तर प्रदेश विधानसभा के बजट सत्र में भी राज्य के चिकित्सा स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री जयप्रताप सिंह ने दूसरे राज्यों की तरफ पर जनसंख्या नीति बनाने की बात कही थी। उन्होंने उत्तर प्रदेश में जनसंख्या नियंत्रण के लिए चलाए जा रहे कार्यक्रमों के बारे में भी बताया था। उन्होंने कहा है कि कुछ राज्य पंचायत चुनाव और सरकारी नौकरी में आने की अर्हता को आबादी नियंत्रण उपाय से जोड़ रही हैं। स्वास्थ्य मंत्री जयप्रताप सिंह ने कहा है कि नई नीतियां जल्दी घोषित की जाएगी।
दोस्तों, वीडियो के इस टॉपिक पर अपने विचार व्यक्त करना ना भूलें। जाते जाते इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए व पास वाले बेल पर प्रेस कीजिए, जिससे जब भी वीडियो अपलोड किया जाएगा सबसे पहले आपको प्राप्त होगा। इस चैनल के अगर अदर वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी आपके सामने चल रहे हैं, उनको देखिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए। Thank you.